So hello friends, welcome to our channel Pankaj Sharma two. दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास kodak कंपनी का जो कि एंड्रॉयड टीवी है उसमें निगेटिव पिक्चर का प्रॉब्लम आ रहा है, यानी कि जो भी आपको वहाँ पे जो कि वीडियो देखने को मिल रहा है kodak की टीवी में, उसमें जो कि जो भी पिक्चर आपके सामने दिखाई दे रहा है वो जो कि बहुत ही जो कि निगेटिव दिखाई दे रहा है, जैसे कि आपने थंबनेल पे देखा है उस तरह का, तो आप कैसे ठीक कर पाएंगे आपको यहाँ पे मैं जानकारी देने वाला हूँ। तो अगर आप वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं और बिना वीडियो को स्किप किए तो आप जो कि अपने kodak TV में जो निगेटिव प्रॉब्लम आ रहा है पिक्चर का, उसको आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि अगर आपके पास kodak TV है तो उसमें निगेटिव पिक्चर आता है तो उसको कैसे आप ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इसको ठीक करने के लिए आपके जो रिमोट मिला है आपके टीवी के साथ, उस रिमोट से नहीं होगा, आपको यहाँ पे एक यूनिवर्सल रिमोट की ज़रूरत होगी। तो अगर आपके बाज़ार में जो है कि आसपास जो कि अगर आपके बाज़ार है वहाँ पे जो कि अगर आप टीवी के दुकान पे जा कर के पता करते हैं कि यूनिवर्सल रिमोट चाहिए, तो अगर यूनिवर्सल रिमोट मिल जाता है तो ठीक है, अगर नहीं मिलता है तो मैं आपको यहाँ पर जो भी प्रोसेस बता रहा हूँ उस प्रोसेस को आप फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल से क्या करना है कि आपको यहाँ पे रेडमी का या पोको का फ़ोन की ज़रूरत होगा। तो आपके आपको जो है कि यहाँ पे रेडमी या पोको का फ़ोन वैसा चाहिए जिसमें जो कि रिमोट कंट्रोल करने का जो कि ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यानी कि उसमें जो कि आपको एक सेंसर भी रहना चाहिए इन दोनों फ़ोन में से किसी भी फ़ोन में। तो यहाँ पे काफ़ी सारा जो कि पोको और रेडमी के फ़ोन है जिनमें जो कि रिमोट कंट्रोल का ऑप्शन दिया रहता है। तो आपको सिंपल से पोको या रेडमी का फ़ोन को लेना है, उसमें आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको सिंपल से क्या करना है कि उसमें एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, यानी कि प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको वहाँ पे ओपन करने के बाद जो कि आपको वहाँ पे टाइप करना है थॉमसन टीवी रिमोट कंट्रोल, ठीक है, Thomson TV Thomson TV remote control, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ऐसे आपको जो कि देखने को मिलेगा। यह जो कि 3.9 एमबी का है, इसको आपको जो कि इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको जो भी मैं यहाँ पे प्रोसेस बता रहा हूँ उस प्रोसेस को आपको जो कि फॉलो करना है। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा रिमोट का, वहाँ से जा करके आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि यहाँ पे मैं जो कि थॉमसन टीवी के लिए पहले से ही एक वीडियो बना रखा है जिसमें भी मैंने यही तरीका बताया है जो मैं अभी बताने वाला हूँ। तो अगर इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ ना आए तो उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको यहाँ पे आई बटन में भी देखने को मिल रहा होगा, वहाँ से जाकर के आप जो कि समझ सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि थॉमसन टीवी और kodak TV यहाँ पे दोनों में जो कि क्या अंतर है। मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे kodak TV या थॉमसन टीवी दोनों में प्रोसेस एक ही है निगेटिव पिक्चर को हटाने के लिए। तो यहाँ पे जो कि थॉमसन टीवी के लिए मैंने पहले ही बना दिया है, यहाँ पे kodak TV के लिए हम यहाँ पे प्रोसेस आपको बताते हैं। तो रिमोट को जैसे ही आप इंस्टॉल कर लेंगे अपने फ़ोन में, इंस्टॉल करने के बाद आपको अपने टीवी को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने के बाद उसको ओपन करना है। रिमोट को ओपन करने के बाद जो है कि सिंपल से क्या करना है कि रिमोट में जो आपके फ़ोन में रिमोट ओपन होगा उस पर आपको फ्रीज का ऑप्शन देखने को मिलेगा नीचे में, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके जो टीवी है, टीवी के डिस्प्ले पे आपको देखने को मिल जाएगा जो कि पैनल एडजस्ट का एक ऑप्शन जो कि है, जो है कि बाएं तरफ में आपको देखने को मिलेगा टीवी में। तो आपको जो है कि अपने रिमोट जो फ़ोन से आप कंट्रोल कर रहे हैं उस रिमोट के द्वारा आपको डाउन करना है। डाउन करने के बाद आपको जो है कि जो कि पैनल एडजस्ट पे क्लिक कर देना है, जैसे कि बाएं तरफ देखने को मिलेगा। उसके बाद वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा T I mode. T I mode पे आपको क्लिक कर देना है। जो है कि क्लिक करने के बाद वहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से ऑप्शन देखने को मिलेंगे, आप ध्यान दीजिएगा 101 या जो कि माइनस जीरो या माइनस वन। तो वहाँ पे आपको सिंपल से क्या कर देना है कि अगर माइनस वन है तो आपको वहाँ पे जीरो कर देना है, अगर माइनस जीरो है तो वन कर देना है या जीरो करके आपको देख लेना है। जैसे भी हो आप वहाँ से जो है कि उसमें कुछ चेंज करेंगे। अगर माइनस वन है तो वन कीजिएगा, माइनस जीरो है तो भी आप जीरो कीजिएगा, ठीक है। इतना करने के बाद आपका जो टीवी का निगेटिव पिक्चर आ रहा है वह वहाँ से हट जाएगा और आपका टीवी जो है कि पहले की तरह जो कि चलने लगेगा। इस तरह से आप अपने kodak Tv का जो निगेटिव पिक्चर आता है उस निगेटिव पिक्चर को आसानी से रिमूव कर सकते हैं और अपना जो टीवी का जो पिक्चर है उसको जो, जो ओरिजिनल पिक्चर आपको देखने को मिलता है, जो आप जब खरीदे होंगे उस समय देखने को मिलता था, वैसा जो है कि आपका टीवी चलने लगेगा। यह तरीका आप एक बार ट्राई करके देख सकते हैं। यहाँ पे आप किसी भी मिस्त्री या बोल सकते हैं किसी भी ऐसे टेक्नीशियन के पास ले जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने kodak Tv को आप घर से भी ठीक कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।